दोस्तों, अगर आप is pyar Ko kya Naam Doon के बहुत बड़े फ़ैन हैं ना तो आपके लिए आज लेकर आई हूँ मैं बहुत बड़ी गुड न्यूज़। दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, is pyar Ko kya Naam Doon सीजन 4 के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। टीवी इंडस्ट्री के जाने माने अभिनेता वरुण सोबती ने कहीं ना कहीं अपने फैंस को ये इशारा तो कर ही दिया है कि is pyar Ko kya Naam Doon सीजन 4 बहुत जल्द स्क्रीन पर आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में वरुण सोबती ने कॉन्ग्रेचुलेशंस किया है सनाया ईरानी को is pyar Ko kya Naam Doon सीजन 4 के लिए। इससे पहले भी is pyar Ko kya Naam Doon सीजन 4 को लेकर एक न्यूज़ सामने आई थी कि वरुण सोबती और सनाया ईरानी कमबैक करने वाले हैं और एक साथ, और वो भी आइकॉनिक कैरेक्टर में। वह अपने आइकॉनिक कैरेक्टर को प्ले करते is pyar Ko kya Naam Doon सीजन 4 में नजर आएंगे। ये बात तो आप सभी जानते हैं कि is pyar Ko kya Naam Doon सीजन 1 में वरुण सोबती और सनाया ईरानी लीड कैरेक्टर में थे और उनके किरदार खुशी कुमारी गुप्ता और अर्नव सिंह रायजादा को दर्शकों ने बेहद पसंद किया था और स्टार प्लस के इस शो ने सभी टीवी शोज़ को पीछे छोड़ दिया था। सभी फैंस बहुत ज़्यादा एक्साइटेड रहते थे इन दोनों को स्क्रीन पर देखने के लिए। इन दोनों के प्यार में ना सभी फैंस फिदा थे, लेकिन जब से शो ख़त्म हुआ है तभी से उनके फैंस ये सोच कर बैठे थे कि शायद is pyar Ko kya Naam Doon सीज़न 2 में फिर से सनाया ईरानी और वरुण सोबती हमें दोबारा देखने को मिलेंगे। लेकिन उसके बाद भी लगातार 2 सीजन्स आए, उन दोनों सीज़न में वरुण सोबती और सनाया ईरानी साथ में नज़र आए ही नहीं। लेकिन फाइनली अब ऐसा होने जा रहा है। दोस्तों, is pyar Ko kya Naam Doon सीज़न 4 में हमें वरुण सोबती और सनाया ईरानी की जोड़ी फिर से टीवी पर देखने को मिलेगी और इस बात को लेकर कंफर्मेशन मिल चुकी है दोस्तों वरुण सोबती की तरफ से, और सनाया ईरानी भी टीवी में वापसी करेंगी, वो भी वरुण सोबती के साथ ही। दोस्तों, एक बार फिर से हम वरुण सोबती और सनाया ईरानी को साथ में टीवी पर देख पाएंगे। वेल दोस्तों, आप सभी भी क्या मेरी तरह इस प्यार को क्या नाम दूं सीज़न 4 को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं? अगर हाँ तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही is pyar Ko kya Naam Doon सीज़न 4 और टीवी इंडस्ट्री से रिलेटेड सभी अपडेट्स को पाने और देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।